नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप आईटीआर नहीं भरते तो क्या आपको जेल जाना पड़ सकता है। एक खास प्रश्न है और बहुत लोग के दिमाग में भी रहता है। हालांकि यह प्रश्न सामान्य भी है, ऐसे लोग जो परीक्षाएं नहीं देते पर आईटीआर भरते हैं तो वह सभी लोग जानना चाहते हैं इसके बारे में। वहीं दूसरी खास बात यहाँ पर यह भी है कि एक ऐसा मामला हमारे सामने आया है जिस वजह से आपकी परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। मामला क्या है, दरअसल दिल्ली में एक केस चल रहा था एक महिला का, उसने आईटीआर नहीं भरी थी। तो आईटीआर नहीं भरने की वजह से महिला को न्यायालय ने छः महीने की कारावास की सज़ा सुना दी है। अब आईटीआर नहीं भरना किसी के लिए जेल जाने का कारण बन सकता है। यह मामला इस प्रकार हमारे सामने आया है तो ज़रूरी है कि इससे जुड़ी हुई चीज़ों को समझ जान लिया जाए। लेकिन उससे पहले एक प्रश्न जो आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है कुछ इस रूप में रहेगा, तो चीज़ें पता है आंसर कमेंट करना है, नहीं पता वीडियो को अंत तक देखनी है फिर आंसर कमेंट करना है। अपने मेंस के नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा क्योंकि वहाँ भी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। ठीक है, अब देखिए मामला क्या है। दरअसल न्यायालय में एक मामला आया, मामला आता है इनकम टैक्स ऑफिस की तरफ से कि एक महिला है सावित्री नाम की, इन्होंने दो करोड़ रुपए की आय कमाई थी, लेकिन जब इनकी इनकम हुई तो इनकम के बाद इन्होंने टैक्स नहीं दिया और हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से कई बार इनको नोटिस भेजे गए, लेकिन बार बार नोटिस भेजे के बावजूद इन्होंने जवाब नहीं दिया, इग्नोर करते रहे। अब हम चाहते हैं कि पूरा पूरा लीगल एक्शन लिया जाए और इनको जेल भेजा जाए। तो दो करोड़ रुपए की आय कमाई लेकिन आईटीआर इन्होंने नहीं भरा। इसके लिए पूरा मामला जो था इसकी सुनवाई कर रहे थे अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट मयंक मित्तल। इन्होंने मामला सुनते हुए कहा है कि ठीक है, महिला को हम लोग छः महीने के कारावास की सज़ा सुना देते हैं, हालांकि पाँच हज़ार रुपये का फाइन भी लगाया गया है। यह सभी चीज़ें हुई हैं, लेकिन डिफ़ॉल्ट रूप से जो सज़ा दी गई है वह दी गई है एक महीने का कारावास। अभी फ़िलहाल बेल दे दी गई है क्योंकि इनको बोला गया है ये चाहते हैं कि आगे अपील करें और मामले में यह बच जाए, चीज़ों को क्लियर कर लें, तो इसी वजह से अभी इनको एक महीने के लिए बेल भी दे करके फ्री कर दिया गया है ताकि यह मामला निपटा सके या निपटाना चाहें तो। तो आयकर कार्यालय के द्वारा एक शिकायत दायर की गई थी, महिला पे आरोप लगाया गया है कि वित्त वर्ष 2013-14 के दौरान इन्होंने दो करोड़ रुपए की आय की। अब इनकी जो आय दो करोड़ रुपए थी, इसके ऊपर इन्होंने दो लाख रुपए की स्रोतों पर कर कटौती, जिसको हम लोग टीडीएस के रूप में जानते हैं, तो दो करोड़ की इनकम पर दो लाख रुपए इन्होंने टीडीएस कर दिया। अब टीडीएस करने के बाद क्या हुआ कि जब चीज़ों को जाना समझा गया तो पता लगा कि वर्ष चौदह पंद्रह के लिए इन्होंने इनकम पर कोई भी रिटर्न नहीं भरा, यानी कि आईटीआर इन्होंने भरा ही नहीं। अब जब आईटीआर दाखिल नहीं किया गया तो चीज़ों के लिए फिर आगे कार्रवाई हुई, इनको बार बार नोटिस भेजे गए और नोटिस भेज करके जवाब मांगा गया।
सबसे पहले कार्रवाई शुरू होती है 2017 में। कहते हैं कि आप एक बार डेटा वेरीफाई कर दीजिए, हो सकता है हमसे गलती हो गई हो लेकिन आपने आईटीआर भर दिया हो, आप एक बार डाटे को वेरीफाई कर दीजिए। भाई इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर 10 जनवरी 2018 को आयकर अधिनियम के धारा 142 एक के तहत इनको बोला गया कि आप रिटर्न से जुड़े हुए दस्तावेज जो है हमें दिखा दीजिए, हम नहीं चाह रहे कुछ भी कार्रवाई हो। इन्होंने फिर इग्नोर कर दिया। 22 जनवरी 2018 को धारा दो सौ इकहत्तर एफ के तहत इनको बोला गया कि आपने रिटर्न को दाखिल नहीं किया है, इससे जुड़ी हुई बातों में हमें क्लैरिफिकेशन दीजिए। कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं आया। 9 फरवरी 2018 को उनको बोला गया पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाते हैं, आपने डेट तक आईटीआर नहीं भरा, अब आपके ऊपर पाँच हज़ार जुर्माना लगेगा। यहाँ पर जवाब आया और उन्होंने चीज़ों को क्लियर किया कि हमें नहीं पता था। हालांकि बहुत अधिक चीज़ें नहीं हुई, तो इस वजह से फिर धारा दो सौ छिहत्तर सीसी के तहत कारण बताओ नोटिस इनको भेजा गया, जिसका जवाब इन्होंने 18 मार्च 2018 को दिया। हालांकि आयोग जो था यहाँ पर सेटिस्फाइड नहीं हुआ, आयकर विभाग सेटिस्फाइड नहीं हुआ, तो आयकर विभाग के सेटिस्फाइड नहीं होने की वजह से फिर लीगल एक्शन के लिए कार्रवाई आगे बढ़ाई जाती है, परमिशन ली जाती है और कोर्ट में पूरा का पूरा मामला फिर यहाँ पर दर्ज कर दिया जाता है। अब कोर्ट से कहा जाता है कि जी आप देख लो, हमारे जो नियम कानून है उनके अकॉर्डिंग आपको सुनवाई करनी है। तो मामला कोर्ट में आया और कोर्ट में आने के बाद स्थिति क्या रही यह आप सभी को पता है कि चीज़ों को जाना समझा गया और सारे एक पहलू देखने जानने के बाद में महिला को सज़ा सुना दी गई, फाइन भी भरने के लिए बोला गया। एक मामला है, ऐसा तो देखा जाए तो एक छोटा सा मामला है, इनकम टैक्स नहीं भरा और सीधा सीधा हो गया, लेकिन ये मामला देश के अधिकांश नागरिकों से जुड़ा हुआ है, क्योंकि हमारे देश के अधिकांश नागरिक चाहे कम मात्रा में चाहे अधिक मात्रा में इनकम टैक्स देते हैं, आईटीआर भरते हैं। यह सभी से जुड़ा हुआ एक खास मामला है। इसलिए मन में बहुत बार आता है कि क्या अगर आईटीआर ना भरें तो जेल जाना पड़ सकता है, फाइन देना पड़ सकता है। इसलिए सबको बोला भी आता है कि आईटीआर भरनी है तो टाइम से भर दो, चीज़ों को डिले मत करो, बाद में गड़बड़ हो सकती है। तो दरअसल आईटीआर के तहत क्या-क्या बातें शामिल है, क्यों आईटीआर भरा जाता है और चीज़ें किस प्रकार से हो सकती हैं, सज़ा होगी या नहीं, इसको भी एक बार हम लोग अब समझ लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले समझ लेते हैं कि आईटीआर दस्तावेज दरअसल होता क्या है और क्यों प्रयोग करना होता है इसका। तो देखिए, आईटीआर दस्तावेज का प्रयोग वह व्यक्ति करता है जो व्यक्ति चाहता है कि सरकार ऑफिशियली उससे जुड़ी हुई कुछ चीज़ों को जान ले। कुछ चीज़ों में क्या-क्या शामिल है, वह चाहता है कि भाई सरकार मेरे बारे में जाने कि मेरी आय कितनी रही, इसके अलावा दावा की गई कटौती किस प्रकार है, छूट कितनी मिली है मेरे को और भुगतान किए गए करों की घोषणा मैं किस प्रकार से करता हूं। यह सभी चीज़ें जब मैं ऑफिशियली अनाउंस करूंगा तो उसके लिए मुझे आईटीआर भरना पड़ेगा। आईटीआर भरते हुए मैं सीधा सीधा ये बता रहा हूं कि एक वित्तीय वर्ष के लिए शुद्ध आयकर देनदारी कितनी है मेरी तरफ से, मैं आपको यह चीज़ें क्लियर कर रहा हूं। तो इस प्रकार जितने भी लोग इस श्रेणी के अंदर आते हैं, इस वर्ग में शामिल होते हैं, उनके लिए अनिवार्य होता है कि आप आईटीआर भरेंगे ही भरेंगे।
आईटीआर से जुड़े मामले में आपको यह भी ध्यान रखना होता है कि जितने भी व्यक्ति कानून के अधीन आ रहे हैं उन सबको पालन करना होता है आईटीआर भरने का, वरना लीगल एक्शन लिया जा सकता है। यह भी आपको मैं यही क्लियर कर देता हूँ। किस किस को भरना है, तो देखिए 60 वर्ष से कम आयु के जो व्यक्ति जो नियमों के दायरे में आ रहे हैं उन सभी को यह भरना होता है। और ये बात भी ध्यान रखिएगा कि नियमों के दायरे में कौन आ रहे हैं, जिनकी इनकम 5 लाख रुपए वार्षिक से अधिक है, उन सभी को पे आईटीआर भरना अनिवार्य होता है नियमों के अनुसार। वही बात यहाँ पर बता रहे हैं कि देखिए कानून का पालन करने वाले हर नागरिक के लिए जरूरी है कि वार्षिक आधार पर आईटीआर भरे। 60 वर्ष से कम उम्र का हर व्यक्ति आईटीआर जरूर दाखिल करेगा और यदि उसकी आय का कोई भी हिस्सा आयकर अधिनियम 1961 के तहत आता है तो अगर आप आयकर अधिनियम 1961 के तहत योग्य हैं तो आपको भरना ही भरना पड़ेगा आईटीआर, आप बच करके निकल नहीं सकते हैं। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है कि इसके अतिरिक्त अगर कोई भी करदाता अपने और कार्य है, अपने और कार्य में क्या क्या शामिल है, जैसे कि वित्त वर्ष में भुगतान किए गए या रोके गए किसी भी अतिरिक्त कर के लिए आपको रिफंड प्राप्त करना है तो भी आपको इसी के अकॉर्डिंग चीज़ें फॉलो करनी पड़ेगी, आईटीआर के थ्रू ही आपको जाना पड़ेगा। यह सभी चीज़ें भी फॉर्मेलिटीज़ के रूप में बताई जाती हैं पहले से ही। क्लियर है इतनी बात? तो आईटीआर का प्रयोग कैसे कैसे करना है आप लोग को, सभी चीज़ें क्लियर हैं। आप अपनी वार्षिक घोषणा कर रहे हैं, चाहे उसके अंदर इनकम की बात हो या फिर दावा की गई कटौती की बात हो, छूट की बात हो या भुगतान किए गए करों की बात हो। कौन शामिल है यह भी आपको मैं बता दिया है कि 60 वर्ष से कम उम्र का हर व्यक्ति शामिल है। 60 वर्ष की उम्र हो जाती है तो उसके बाद आप बच जाएंगे, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि 18 वर्ष से कम उम्र में रहते हुए भी आपको इनकम टैक्स नहीं देना होता। लेकिन इसके साथ साथ आपको यह भी ध्यान रखना है कि इसके अलावा, मतलब ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ अनाउंसमेंट करना है, बल्कि इसके अलावा वित्त वर्ष में भुगतान किए गए या रोके गए आपके किसी भी अतिरिक्त कर के लिए जो रिफंड प्राप्त करना होगा तो भी आपको इसी वाली प्रक्रिया का ही पालन करना होगा। ये चीज़ें क्लियर हैं। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति जिसकी इनकम अच्छी खासी है, आप एक वर्ष में देश भर में रहते हुए अच्छा खासा कार्य कर रहे हैं, बिजनेस बहुत चल रहा है, सही नोट छप रहे हैं, बढ़िया पैसा आ रहा है। अब आप सोच रहे हो कि पैसा मेरे पास में आ रहा है। बहुत सारे लोग सोचते हैं ऐसा, उनको लगता है कि भाई साल भर काम कौन कर रहा है, मैं, पूरा हेडेक कौन ले रहा है, मैं, इतना ज़्यादा जो चीज़ें मेंटेन की हुई है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे माल ले जाना हो, पहुंचाना हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट देखना हो, कौन कर रहा है, मैं। तो मैं सरकार को टैक्स क्यों दूं, मैं आईटीआर क्यों भरूं, मैं सरकार के सामने हर एक चीज़ अनाउंस क्यों करूं, ये सब तो मेरा काम है ना। जब मैं मेहनत कर रहा हूं तो मुझसे जुड़ी हुई चीज़ें हैं, तो मैं बाकी लोग को क्यों बताऊं, सरकार को क्यों बताऊं, सरकार की क्या भूमिका थी, क्या सरकार ने मुझे मदद की थी? जी हाँ, सरकार आपको चीज़ें प्रोवाइड करती है, एनवायरनमेंट प्रोवाइड करती है, तब आप जाके चीज़ें कर पाते हैं। तो मान लीजिए कि आप सोचते हैं कि सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है, मैं ही कर रहा हूँ, मैं चीज़ें नहीं फॉलो करूंगा, तो उस स्थिति में आपके साथ क्या हो सकता है? तो देखिए, आपके लिए दंड की पूरी व्यवस्था की गई है इनकम टैक्स एक्ट के अंदर ही। इसके अंदर सेक्शन है 234F, यहाँ पर हर एक चीज़ बताई गई है कि अगर आप एक निर्धारित समय सीमा के तहत अपना आईटीआर नहीं भरते तो उस स्थिति में आपके विरुद्ध कार्रवाई होगी, जेल भी भेजा जा सकता है और फाइन भी लगेगा। सामान्य रूप से जो समय सीमा होती है वह 31 जुलाई होती है। वैसे हम लोग यह भी देखते हैं कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है बहुत कठोर नहीं है, तो वह तिथि को जनरली देखा जाता है कि कई महीने तक बढ़ाता भी रहता है। तो एक सामान्य तिथि हम मान लेते हैं कि 31 जुलाई ही रखी, बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आगे इसको नहीं बढ़ाया। इस दौरान आपके साथ क्या हो सकता है अगर आप 31 जुलाई तक पूरे के पूरे आईटीआर को नहीं फाइल करते, तो देखिए जुर्माना लगाया जाएगा खासतौर पे पाँच हज़ार रुपये का आपके लिए। ये फाइन है, अभी अभी जेल नहीं भेजेंगे। जेल कब भेजते हैं? जब आपसे बार बार विभाग कह रहा है आईटीआर भर दो या कारण बता दो या चीज़ें क्लियर कर दो, आप नहीं मान रहे हो, चीज़ों इग्नोर कर रहे हो, लेकिन विभाग को पता है आपने करोड़ों कमाए हैं पर आप आयोग से बचना चाह रहे हो। उस स्थिति में जब चीज़ों को बार बार इग्नोर करोगे तब होगा, वरना आयोग विभाग को ऐसा लगता है कि आप एक सम्मानजनक व्यक्ति हैं, अच्छे खासे बिजनेसमैन हैं, आपकी अच्छी खासी एक प्रतिष्ठा है समाज में, तो ऐसी कोई कार्रवाई आपके विरुद्ध ना हो तो अच्छा रहेगा। तो अगर सामान्य तिथि जैसे कि मान लेते हैं इकतीस जुलाई है, इस तक नहीं भरते तो पाँच हज़ार रुपये का फाइन लगा दिया जाएगा। वहीं इसके अलावा यहाँ पर नियमों में यह भी निर्धारित किया गया है कि अगर विलंब करते हैं आप फाइल करने में तो ऐसी स्थिति में ब्याज भी लगेगा आपके ऊपर। यानी कि अगर आप सोच रहे हैं कि चीज़ों को डिले किया जा सकता है तो एक ब्याज का सामना भी आपको करना पड़ेगा। और यह भी ध्यान रखिएगा कि जो ब्याज का उल्लेख है वह उल्लेख किया गया है आईटी एक्ट यानी कि इनकम टैक्स एक्ट की धारा दो सौ चौंतीस ए के तहत सीधा सीधा बोला हुआ है कि समय सीमा के बाद आप कभी भी आईटीआर फाइल करेंगे तो ब्याज भी आपको देना पड़ेगा। यानी कि सामान्य तिथि में आप समय सीमा में भर लेते हैं तो सब चीज़ें स्मूथली हो जाएंगी, नहीं भर रहे हो बाद में भर रहे हो तो फाइन तो देना ही देना है, साथ साथ आपके ऊपर ब्याज भी लगेगी, आपको ब्याज भी देना पड़ेगा। अब आप सोचोगे कि ब्याज कितनी हो सकती है, तो सुन लो ये भी, ब्याज के लिए यह निर्धारित किया गया है कि अवैतनिक कर की राशि पर प्रत्येक महीने या महीने के एक हिस्से के रूप में एक प्रतिशत की दर से आपके जो भी रहेगी सिस्टम या जो भी चीज़ें रहेंगी उन पर यह पूरे के पूरा ब्याज दर लगाई जाएगी। तो बहुत ज़्यादा है अपने आप में अगर हम देखें स्थिति, या महीने या महीने के हिस्से के रूप में एक प्रतिशत की दर से यह लगेगी, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। इसको भी अगर आप लोग चीज़ें डिले करेंगे तो बहुत अधिक दिक्कतों का सामना यहाँ भी करना पड़ेगा। मतलब आप एक तो चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन गड़बड़ें कहाँ हो रही हैं? गड़बड़ सिर्फ इस वजह से हो रही है कि आप चीज़ों को डिले कर रहे हैं, देरी से कर रहे हैं, इस वजह से आपको परेशानी होगी होगी। और अवैतनिक कर की राशि पर हर महीने या महीने के किसी एक हिस्से पर एक प्रतिशत की दर से इसे लगाया जा सकता है और ब्याज आपको देनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि बच जाओगे या सोचोगे मैं नहीं दूंगा, हर एक चीज़ रिकॉर्ड में है और देना देना पड़ेगा। आज के समय में कंप्यूटर का, टेक्नोलॉजी का ज़माना है, पूरा रिकॉर्ड रखता है विभाग अपने पास में।
यह सभी चीज़ें हो गई। इसके अलावा आईटीआर अपडेट फॉर्म भी आता है। मान लीजिए कि आपने चीज़ समय से नहीं की, अब आप आईटीआर अपडेट फॉर्म के माध्यम से हर एक चीज़ क्लियर करना चाहते हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि जब आप आईटीआर यू फॉर्म भरेंगे तो इस दौरान यह भी फैसला किया गया है कि आपको अपने कर राशि के ऊपर 25% से 50% अधिक कर का भुगतान करना पड़ सकता है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा है। मतलब आप सामान्य नहीं दे पा रहे थे, सामान्य देने में आपने डिले किया, अब आपको आईटीआर यू भरना है, अपडेटेड फॉर्म भरना है, अब उस स्थिति में 25 या 50% अतिरिक्त कर भी देना पड़ेगा। यह भी चिंता का एक विषय है। अब तक की जितनी बात मैंने आपको बताई सिर्फ फाइन की बताई है। थोड़ा डिले करोगे तो 5000, चीज़ें बढ़ेंगी तो यहाँ पर फिर ब्याज लगेगी, ठीक है, ब्याज किस रूप में लगेगी वो बताया। आईटीआर यू के तहत भर रहे हैं आप, फाइल कर रहे हैं, तो उस स्थिति में 25 या 50% अतिरिक्त कर देना पड़ेगा। अगर चीज़ों को फिर भी नहीं पालन कर रहे हैं, नहीं मान रहे हो, बार बार नोटिस आ रहा है, चीज़ें पूछी जा रही नहीं बता रहे हो, तो यहाँ पर यह भी व्यवस्था की गई है कि अगर आयकर रिटर्न नियमों का उल्लंघन आप करते हैं तो उस स्थिति में 3 से 7 साल तक की सजा का प्रावधान किया गया है। यानी कि आईटीआर फाइल करना है, समय से कर दो तो ठीक, वरना अधिक पैसा जाएगा तो जाएगा, हो सकता है जेल भी जाना पड़े। और इसी नियम के तहत हुई है पूरी कार्रवाई, तब जाकर के 10 साल पुराना मामला है। आप देखिए 10 साल पुराने मामले में अब सजा सुनाई गई है और फाइन अलग से लिया जा रहा है। तो हर एक चीज पॉसिबल है अगर आप सरकार के बनाए हुए नियमों और कानूनों से छेड़छाड़ करते हैं तो। चीज़ों को याद रखिएगा। आयोग का मन है प्री में आपसे एक ऐसा प्रश्न पूछ ले, यदि पूछता है तो उस स्थिति में चीज़ें आपने समझ ली हैं, अब आंसर कमेंट कर दीजिए। वहीं मेंस के अपने नोट्स भी ज़रूर से बना लीजिएगा, ऐसी कोई दिक्कत परेशानी आपको फिर मेंस में नहीं आएगी। और सेशन अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव है, तो बाकी साथियों तक शेयर कीजिए, उनको भी जानकारी दीजिए। और साथ साथ वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाइएगा। हाँ, आपको आंसर चाहिए तो देखिए आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ कि सही रहा होगा। बाकी हम लोग कुछ बातें अगली वीडियो में करेंगे नए विषय के साथ। तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.